दोस्टों अभी अभी जस्ट एक नुटिकेशन जा रही हुई जो कि बिहार पुलीस की वेकेंसी जिए दोस्टों बिहार पुलीस सिपाही बर्ती में अभी एक नई वेकेंसी आई है जो कि मद्य निश baterrey के लिए एक नई कितना फीजिकल कितना पेमेंट और कब से कब तक इसका फॉर्म अपला एक इस सब के बारे में इस वीडियो से आप राप्स कर सकते सारी इंफॉर्मेसर जदि आपको पूरी के पूरी वीडियो चाहिए देखने के लिए आप लास्ट इसको जरूर देखें अभी हम इसके करने वाला यह वीडियो है क्योंकि देखिए इसका वेबसाइट सबसे पर इसका वेबसाइट आपको देखें देखिए लेकिन जदि हमारे इस वीडियो का आप देखते हैं पूरा तो आपको पढ़ने की पढ़ती नहीं है देखिए इसकी जो जो अंतिम डिठी के यहां पर क्या लिखा हुआ डेट लाइन से सुरू करते हैं हम सबसे पहले ही डेट लाइन आप इतन पत्र प्राप्ति की अंतिम पाएंगे जदि आपको इसके वेकेंसी को भरना है तो आप तेरह नौ याने की तेरह सेप्टेंबर के अंदर ही भर लेंगे विक्यापन संख्या की बात करते हैं एक 2022 का ने का मतलब 2022 का यह पहला फॉर्म है आप लोग वेट कर रहे हैं कमेंट से भी पूछते थे या फिर आप अमुक अमुक माध्यम से हमके क्वेस्टन आता था लेकिन इसका जवाब आज हम आपको ले देते हैं वेकेंसी तो आई आप इसको पूड़ा का पूड़ा समझेए वेट आपका खतम अब बात करते हैं कुछ और की क्या है वो बात मद्रिसेद उत्पाद्यों बिहारी सोचते हैं कि सीट कितना है यह पहला बात तो सीट यहां 76 है, 76 है, चेहतर मात्र है लगता है कि लोग ह MAL-सेल करेंगे सीट का जिछी सीट लंबा राता था तो लोग फूड़ा-खutation होता है तो मूठ ठोड़ा डान हो जाता है तो, यहां पर सेवेंटी सिक्स के लिए चिहत्तर सीट के लिए यहां पर आबेदन लिया जाएंगे सेलरी तो धासु है खतरना कि कोई दिक्कत नहीं है सेलरी आपका यहां पर 30-35,000 के आज पास मिल जाने वाला है अब यहां पर क्या हम लोग समझ लेते हैं कि आपको की 13-8 से यह प्रारंब होगी क्या है ओनलाइन आबेदन प्रारंब करने की प्रक्रिया क्या है 13-8-2022 13 अगस्त से लेकर के 13 सेप्टेंबर तक भर सकते हैं एक माह का पूर्ण समय आपक फिर खुद से computer या फिर mobile से आप इसके form को भर पाएंगे और भी जो जानने वाली बड़ी बड़ी बात है वह आपको इसमें बताएंगे बताने के लिसमें 14 यानि कि 14 पेज का ये पीडियाप है notification है सब कुछ पढ़ेंगे तो साइट साम तक हो जाएगा लेकिन इसना लंब है कि नहीं सब चीज के बारे में आपको समझाते यहां पर क्या लिखा हुआ है सबसे बड़ी बात मत निसद सिपाही के पदपर नियुक्ति है तू आविदन के लिए पात्रता पात्रता मतलब eligibility आप eligible है या नहीं है इसके लिए आप इस वीडियो को देखे क्या है नागरि पार यह है इंडिया के बाहर के लोग इसके फॉर्म को फील नहीं कर पाएंगे अब भीहार्चों की सेक्षणी की योगता क्या होनी चाहिए तो मत दिने सेथ सिपाही के पद के लिए सेक्षणी की जो अरहता है वह एक एक 2022 एक 2022 तक intermediate का जदी कोर्स पूरा कर लिए है तो इ जिहार के किसी भी बोर्ट की बात करें तो उसका रिजल्ट मार्च अप्रील मई जून तक आया है यहां पर कहा जा रहा है कि आप जनवरी में ही पास जदी है तो भर सकते हैं तो उनका तो छूटेगा उनके लिए तो प्रॉब्लम है तो दुख नहीं मारी है मेरे दोस्त ब को मिलते रहेगी कोई चिंता करने लिए बात नहीं है यह चूड़ जूड़ यह चेतर तो मात्र सीट में चलिए और क्या इसमें उनकित이면 से करें और twice a अ cu कुछ नहीं है सब भी के लिए इस वहम को भरना कोई दिकत नहीं सब भर सकते हैं अब है यहाँ पर एज की बात हम लोग करें एज सबसे बड़ी बात है एक एक की जेनरल के लिए यहनidor की अनारक्टिट के पुरुस और महला के लिए 25 बर्स रखा गया है पिछटा के पर एभम 18 पिछडा वर्ड यहीं कि बीसी वन बीसी टू के पूरुस है उसको दो साल का छूट मिल रहा है और बीसी वन बीसी टू के जो महिला है उसको तीन साल का छूट मिल रहा है यहाँ पर ध्यान दीजिएगा जिदि आप पुरुस महिला में अलग-अलग बात करें एक साल ज्यादा महिलाओं को मिल रहा है अब बात करें लोग अनूसुचि चूट उसको मिल रहा है वो तो format सब दिन से है कि तीन साल और दो सलका तो यहां पर क्या किया गया है लड़का को एक साल और कम कर दिया गया है दोई साल का छूट है महिला को तीन साल का छूट है लेकिन यहां पर सेवक जो उचतर वितरमान की सेवा संबर्ग में जाने के लिए प्रत्यक्ता प्रक्षाम भाद देना है तू अधिक्तम आयू पाँच वर्स आरे बापड़े यानि कहने का मतलब जो अपडेट रना चाहते हैं प्रमोसल देना चाहते हैं वह भी इसके फॉर्म को भरेंगे यानि भीर भारतों अच्छा कजा होने वाला है अब इसके अलाबा और भी जो चीज है उसको भी समझते हम लोग क्या है अब भीहारतियों का साराडिक मापदंड यानि कि जो भी कैंडिडेट है उसका फिजिकल मापदंड क्या होना चाहिए वो क्या उचाई जैसे कि क्या है उचाई उससे पहले एक चीज़ों को नोट पढ़ते क्या लिखा हुआ है उचाई सीना और वजन के लिए कोई अंक देर नहीं है यानि कि हाइट चेस्ट का साइज और वजन वेट के लिए कोई अंक आपको नहीं मिलने वाला पड़ंतु विहीत आहरता है पूरी नहीं करन अब यहार की और सफल गुषित करें के मतलब जो हाइट जो चेस्ट जो वेट का मापदंड है उतना आपको पूरा के जाना होगा हलाकि उसका कोई आपको एक्स्ट्रा वेटेस या कोई मार्क्स आपको अलग से मिलने वाला है नहीं वहीं आप साथ फिर्ट के जवानत आप आपको एक दू नमबर का एक्स्ट्रा छूट मिलने वाला है लेकिन आपका जैतना हाइट चाहिए उतना आपको हाइट लेकर जाना होगा वहां पर इसा नहीं कि नमबर नहीं मिलने वाला तो हाइट कुछो चल जाएगा सो नहीं अब हैं उचाई की बात करते हैं बड़ी 성agini BC1 के पुरूष है उसके लिए एक दोशाथ सीजें पात सेंटिमेटर कम कर दिया ग inter services से पूसे के बार और मेदो कर दिया गया है उसको भी ले लेते हैं गम सगम उसमें बहुत सारे जाती है चलिए कोई बात नहीं वह तो बात की बात है हम लोग जानते हैं उसके बारे में यहां पर स्ट की बात करें तो 160 cm आपका न्यूंतम होना चाहिए हाइट उससे नीचे वाले के लिए चलिगा नहीं सभी वर की महला इनकी किसी भी कैटेगरी के महला हो जेनरल, EWS, BC1, BC2, SC, ST कोई भी कैटेगरी के हो तो 155 cm का हाइट कम से कम उसका होना चाहिए तब इस वेकेंसी को वह फील कर पाएंगी नहीं तू नहीं कर पाएंगी उसके बार सीना पुरुष के लिए जो जो चेस्ट का है चेस्ट सिर् जाना 5 cm पड़ता है कम से कब 5 cm आपको फूलना चाहिए आपका चेस्ट तो जेनरल के लिए जो है और BC2 के लिए रखा गया है वह 80 cm, BC1 के लिए रखा गया है, 80 cm ही अनुस्ति जंजाती के लिए रखा गया है 79, 89 cm इसको कम किया गया है सिर्फ SC, ST को इसके अलाबा BC1, BC2, ज सबको रखा गया है 81, 81, 81, फुला करको सबको पासेंग टेंडर फुलाना है चेस्ट, महिलाओं के लिए सीना नहीं नापी जाएगी, देखिए बस टूप से लिखा हुआ, महिलाओं के लिए सीना की मापी नहीं होगी, वजन की बात करें, सभी वर्गों की महिलाओं, नहीं भर पाएंगे, या भर दीजिए ना, उस समय तक खाप भी के मोटे हो जाएंगे, जब तक फिजिकल होगा, तो वह आपका चलेगा, लेकिन उस समय में आपका बिल्कुल मेंटेंड होना चाहिए, जदि आपका 48 से प्लस 59 है, उस समय बीमार पढ़ जाते है, और आपक आपका लिखित पढ़िख्छा है, लिखित पढ़िख्छा है, यानि कि अमनों थोरा बहुज सलेबर स के बारें भी जान लेते हैं, कि आपका एक्ग्जाम जो होना है या लिखित, यहन電 कि पर पेंग ओपर होना है, computer के उपर नहीं होना है, इसमें 100 अंक का तकशी होगा, जो भी बिहार भी जाले परक्षा स्वें दसमी क्लास के अस्तर का होगा जो भी कुस्टन से आपको आएगा वह मैट्रिक लेवल के बुक से आएगा इसके उपर का लेवल होना नहीं चाहिए अलाकि इससे पहले जो भी एक्जामनेशन हुए है बहुत सारे बच्चे का कमेंट स्वेल के जानएत है कि इनकी यहाँ पर क्या है डूसर दो गंटे ईश्र्ण आतों सही के लिए एक एक द्यागा क्यानिका मतलब गनते पह राएं और माट का थी लिए लिए दो मेंटिव से होगा निगेटीव मारकिंग जाहत तक बात इसमें नहीं कहीं इसका मज़न समझेगे हैं fledशति तो हमांगरेजी गनीत सामाजिक विज्ञान में इतिहास भुगल लगधिन के कोस्तन को बनाने के लिए इन छोग टॉपिक को आपको बढ़िया से पढ़ना है तो ही आपका इजामने से निकलेगा अब बात है लिखित पड़िक्षा में 30% से कम अंध्प्राप्ट करने वाले अब भ्यारती सारणी दक्सता चाहिए नहीं कहने का मतलब 30% जदी आप अं सचाई में नहीं आती है अब आगे बात है कि नंबर 6 में लिखित पड़िक्षा अंती मेगा सुची काधार नहीं है लिखित पड़िक्षा के वाल सारी के लिए अरग क्वालिफाइंग होगी यह जो आपका पेपर यह जामने संज़ो आपका है इस पर आपका मेरिट लिस् उस पे आपको बिल्कूल द्यान देनी वाली बात है अब है यहां पर दूइत्य चनलन में क्या है सारी के उत्था पड़िक्षा कुल सो अंग की होगी 100 अंग का फीजिकल एक विए ध्याम भी होगा फीजिकल में दाड आपका 50 अंग का होगा जो भी दोड़ उतने हैं घु तो वो आपका 50 संग का होगा, आप जो 50 संग का दोड़ होगा, उसमें भी इस कंडिशन से, क्या कंडिशन है, तो सभी कोटी के पुरूस के लिए, इसमें category wise जो है, छूट नहीं दिया गया, यह बढ़िया बात है, अच्छा लगता है, यह सब चीज, category wise छूट नहीं दिया ग जाता है, पांच मिनट 20 सेकेंड से, पांच मिनट 40 सेकेंड में आपको 30 अंक, पांच मिनट 40 सेकेंड से, अधिक एबं 6 मिनट तक जदी आप दोड़ जाते हैं, तो आपको 20 अंक तक मिल जाता है, तो आपको maximum time attain करना की, जलती जलती दोड़ के पहुंचे ताकि आपको 50 नं पांच, उसके बाद, और कितना दोड़ है, पल यह तो समझ लिती, यहां पर छोड़े तो हम है, पुडूस के लिए क्या है, एक मील, यानि की 1.6 किलो मेटर, यानि की 1 मिल करना है, वही महिला को 1.6 किलो मेटर करना है, मात्र 1 किलो मेटर का दोर है, इसलिए यहां पर time दिय और यही चीज़, आप 5 मिनट तक में दोर लेते हैं, तो 20 अंक मिलने वाला है, जल्दी-जल्दी फटा-फट दोड़े, ताकि आपको अच्छा मिलेगा, और इससे उपर आप दोर करके घुशते हैं, निकालते हैं, तो आपको असफल तयो गुशत कर दी जाएगा, तो कि अप लेट से दोर के घुशे हैं, उसके अलावा गोला फेकने की बात करें, तो 25 अंक गोला फेकने में, आप सौ में 50 ऊड़ा गया, पचास में क्या है, गोला फेकने के लिए आपको मिल रहा है, तो गोला फेकने में भी आपको है, यदि आप 16 फीट, यनि से 17 फीट तक भे पूरुष की बात अब महिलाओं के बारे में क्या बात करें लो यह 12 पूर्ण का ही मिलेगा उसको जदी आप 12 से 13 फीट तक फेकते हैं तो 9 अंग मिलेगा 13-13 फीट में 13 फीट में 17 इसी साब जिदी आप उसको 16 फीट से भी ज्यादा फेक जिते हैं तो 25 का 25 अंग आपको पू किया जाएगा। उंची कूत की बात करें लिए 25 इस भी दिया गया है यहां की पूची कूत के के लिए 4 लग्यों करते чист λ से यांड वन दोरते हैं तो आप को मिल जाता हैं तो उसके महिला की बात परती तो महिला के लिए जो है तीन सुट कूद करना है तीन फीट माजर करना है तीन फिट आप करते हैं तो तैरह तो आपको सथ्रहा पीट करते हैं यह उससे उपर 25 का पचीस्टों मिल जाता है या फैसिकल की बात हम लोग कर रह 04 जो आपका प Holz लिस्ट बनता है तो सब्सक्राइब किसाने पोस्ति है नहीं हुआ सब chicken जेनरल के लिए जो पद की संख्या है वह है आपका 40 देखिए उसके अलाबा जो आपका आर्थिक रूप से कमजोर EWS के लिए 7 अनुस्ति जाती यानिकी के लिए आपका 5 स्ट के लिए 3 अत्या पिछणा वर्ग यहीं कि EBC यहीं कि BC1 के लिए 7 पिछणा वर्ग यहीं कि BC2 या BC उसको बोलते हैं 13 और पिछड़े वर्ग की महला को अलग से एक सीट दिया गिया है मात्र कुल मिला करके 76 सीट रखा गया है और उसमें 35% महलाओं के लि प्रापधान है इसके अलाबा और आगे परते कट-फ हो गए तो कट फो गए यहां पर एक दिनवरी दुरब 22 को यानि कि जो भी एक जिनवरी 22 के डेट से आपको लिया जाएगा माना जाएगा चिकित्सिया जाँ जो है आपका यह उस थर्ड स्टेप में आता है जब यह फ होगा तो यह वेबसाइट हम पहले आपको बता चुके हैं आपको जाना है csbc.bis.nrc.in के ऊपर आपको जाना प्रविशिन डिपार्टमेंट के ऊपर और वहां पे आपको फर्स्ट आप भी मिल रहा है जब अप्लाइ करना जाएंगे तो आपको पता है लेट लतीप आप कि आपको जांकारी मिलती रहेगी अब बड़ी बात है रोकड़ा यानिकि पैसा रुपिया कितना लगड़ा है मेरे दोस्त तो रुपिया की बात करें तो यहां पर देखिए असपास टूप से लिखा गया और नादन पत्र का मूल छोसौ पचहत्र रूपिये तथा बिहार राज्य के मूल निवासिया जाती राज्य के मूल निवासिया सभी इंकुट्री के वंबात के लिए 180 रुपिया मात्री यानिकि बिहार के जदी आप स्ट बंधू आते हैं तो चौस एक सो असी रुपिया का पेमेंट लगेगा इसके अलाबा किसी भी जगह के कांडिडेट है जहां बिहार के जेंडल है इडवल्यास है बीसी वन बीसी टू है या बिहार के बाहर के कांडिडेट है तो 675 छोसौ पच्छतर रुपिया का आप स्ट के लिए मात्र एक स्वासी रुपिय का पेमेंट इसमें रखा गया जो भी पेमेंट आप नेट बेंकिंग डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड कुछ भी के मात्स्यम कर सकते हैं पेमेंट करना आजकल ऑनलाइन बहुत ही आसान हो गया इतना भारी काम रहा नहीं है लोग आपके आवेदन को सीधे फेख फाक यानिकी रद्द कर दी जाएगा रिजेक्ट कर दिया जाएगा फिर बाद में आप रोते रहेगा आपका काम नहीं होगा इसलिए फेख फरजरी ना करें बढ़िया रहेगा उसके फोटो के बारे भी इसमें बताया कि जो भी सफेज डा होना चाहिए आप जो वाइट कलर का है उसके कपरा के उपर आप फोटो खिचवा के तब दीजिए बढ़िया देगा नीवी फोटो होना चाहिए इसानिकी साल बड़ उसल पहले का फोटो वह चलेगा इसके लिए आपका मोबाइल नंबर और इमिल एड़ी जो बिलकुल ए पता दे तेरह नौ यानिकी तेरह सेप्टेमबर 2022 को इसका लास्ट डेट है जदी आप लास्ट डेट को बढ़ने का इंतिजार करेंगे तो साइच छूट जाएंगे जॉब नहीं मिले पाएगी फॉर्म नहीं भर पाएंगे तो हम आसा करते कि आप फटाफट इसके डबब समय निनलिकित अधार पर बिना कारण बता इरद कर दिया सकती आब इदन पत्र का पर्थम भाग पंजिकन भड़ा जाना पढ़नतु दूदिया भाग को भर कर समिट ना करना जदी कोई रेइस्टिशन करके छोड़ देता है अगले आगे नहीं जाता है उसके जो फॉर्म ह अपलोड नहीं करते हैं तो भी रिजेक्ट कर दे जाएगा या फिर गलत आप सुचना उसमें भरते हैं तो भी रिजेक्ट कर दिया जाएगा बहुत सारे वजह इसको आप पढ़ लीजे समझ में आ जाए कि इतना लंबा हम तो पढ़ने वाले है नहीं क्योंकि मेरा समय पৌलीट अच्छा लगा अधार ला वीन इतना तो वह हमारा कहीण कहीं यूज में आ रहा है आपको फाइदा हो रहा हा नहीं तो फाइदा करने से फाइदा किया मेरे दोस्तों नहीं करेंगे चोड़ दर यह काम हम तो मुझे कामट मूं जरूड़ करिए अच्छा लगा झाल झाल